Hi dear learners of English grammar, greetings, this is M. Rahman and you are attending ORACY classes of English language. Today in this Hindi version lecture we have a topic sentence. हम जानेंगे कि sentence क्या होता है और इंटरचेंज ऑफ sentences में क्या करते हैं, क्या विशेष चेंजेस होते हैं जिनको हमें ध्यान रखना होता है। यूपी बोर्ड के इंग्लिश सेकंड ग्रामर के स्टूडेंट्स विशेष तौर से इसको समझ लें क्योंकि आपका सीधा सीधा सा सिलेबस है, इंटरचेंज क्लास टेंथ में आपके सिलेबस में आते हैं। तो इंटरचेंज ऑफ sentences को समझने के लिए हमें शुरू करना होगा sentence से। Sentence क्या है, sentence में आ, कितने टाइप है, आइए उनको डिटेल से आप समझते हैं। आप यहाँ पर देख रहे हैं lecture number one. Lecture number one में पहली हेडिंग हमने डाली है types of sentences. जब हम sentences की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे कंफ्यूजन्स हैं जो हमारे माइंड में रहते हैं। वो कौन कौन से कंफ्यूजन्स हैं ये भी आप समझेंगे इन पॉइंट्स के आधार पर। सबसे पहले हम समझते हैं कि हमारे sentences कितनी तरह के होते हैं। तो जैसे ही हम sentences की बात करते हैं, कोई स्टूडेंट सोचता है बारह होते हैं, कोई तीन सोचता है, कोई पांच सोचता है, कोई सेवन सोचता है। तो आज उनको बिल्कुल क्लियर कर लेते हैं। Types of sentences में पहला टाइप है सिंपल sentence, दूसरा है compound sentence and third is complex sentence. ये तीन sentences होते हैं। Sentence को तीन हिस्सों में बांटा जा सकता है, simple sentence, compound sentence and complex sentence. लेकिन जब हम टेंथ स्टैंडर्ड पर बात करते हैं तो स्टूडेंट्स के माइंड में जो कंफ्यूजन रहता है आ, वह सिंपल sentence को लेकर के क्या रहता है, हम उन सारे कंफ्यूजन को लेकर के बात करेंगे। सपोज कीजिए हमने कहा I am a teacher, तो स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर ये सिंपल sentence है। अगर हम कहते हैं I am not a teacher तो भी स्टूडेंट्स को ये सिंपल sentence लगता है। लेकिन जब हम कहते हैं am I a teacher, am I a teacher, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स कहते हैं नहीं सर ये sentence सिंपल sentence नहीं है, ये interrogative sentence है। तो my dear learners, सबसे पहले आप अपनी इस एरर को ब्रश ऑफ कीजिए, हटा दीजिए, रिमूव कर दीजिए। हमेशा एक बात याद रखनी है, यहाँ पर इनमें अंतर भी क्लियर हो जाएंगे और ये कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा कि जिस वर्ब, जिस sentence के अंदर केवल एक वर्ब होती है, वर्ब का आशय आपका मेन वर्ब से है, लिंकिंग वर्ब से है, हेल्पिंग वर्ब आपको आप इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो जिस sentence में एक वर्ब होती है वह sentence सिंपल sentence कहलाता है। इसमें क्या है, एक लिंकिंग वर्ब यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, दूसरी नहीं है, तो ये भी सिंपल है, ये भी सिंपल है, ये भी सिंपल है। तो सिंपल sentence कौन सा होता है? सिंपल sentence वह sentence होता है जिसमें केवल एक वर्ब होती है, चाहे वह कितनी ही लाइंस का क्यों न हो।
वह इंटरोगेटिव हो तब भी सिंपल है, नेगेटिव हो तब भी सिंपल है, इंटरोगेटिव नेगेटिव हो तब भी सिंपल है और अफर्मेटिव हो तब भी सिंपल है। तो सिंपल sentence का मतलब है कि केवल जिसके अंदर एक वर्ब हो, इन सब के अंदर एक वर्ब है, इसलिए ये सिंपल sentence है। तो यहाँ पर आप समझ गए कि सिंपल sentence किसे कहते हैं। तो सिंपल sentence उन सभी sentences को कहते हैं जिनमें एक वर्ब होती है, जिसका मतलब इंटरोगेटिव होने या न होने से नहीं होता। दूसरा होता है कंपाउंड sentence. कंपाउंड sentence क्या होता है? ये एक विशेष प्रकार की क्लोज है जिसमें आ, सबसे पहले समझते हैं कि ये कंपाउंड के अंदर जो क्लोज आई क्या है। ये कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स दोनों ही क्लोजेस बेस्ड sentences है। अब ये क्लोज क्या है? देखिए, जब भी आपको कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स के नाम आए, याद रखिएगा इनमें हमेशा एक से ज्यादा वर्ब्स होंगी, इनमें एक से ज्यादा वर्ब्स होंगी। अब कैसे पहचानेंगे कि ये कंपाउंड sentence है या ये कॉम्प्लेक्स sentence है? इसके लिए आपको चैप्टर क्लॉजेज आपको पढ़ना पड़ेगा, जो कि आप हमारे चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आया compound sentence and complex sentence. Simple sentence में केवल एक वर्ब होती है, कंपाउंड sentence में कम से कम दो और दो से ज्यादा कितनी भी। उसी तरह से कॉम्प्लेक्स में कम से कम दो वर्ब्स और दो से ज्यादा कितनी भी हो सकती हैं, लेकिन दो तो जरूर ही होंगी। उनके जो कंजंक्शंस हैं वो आपको हेल्प करेंगे ये समझने में कि वो कंपाउंड sentence है या कॉम्प्लेक्स sentence है। तो इसको अभी हम यहाँ पर अपने एग्जाम्पल्स में देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि दो sentences लिखे हुए हैं। इन दोनों sentences में आप देखेंगे कि पहले आपकी वर्ब यहाँ पर we one है और यहाँ पर दूसरी वर्ब जो है मेन वर्ब टू है, ये इसकी हेल्पिंग वर्ब है जो इसी में काउंट होगी। तो आप देख रहे हैं कि इसमें दो पार्ट्स हैं, दोनों पार्ट्स में अपना सब्जेक्ट और अपना प्रेडिकेट, अपना सब्जेक्ट और अपना प्रेडिकेट लिखा हुआ है। तो ये कुल मिलाकर के इसमें दो क्लॉजेस हैं। इस एक पार्ट को जिसमें अपना सब्जेक्ट और अपना प्रेडिकेट, अपना सब्जेक्ट और अपना प्रेडिकेट होता है, इनको क्लॉजेस कहते हैं। तो ये हुई क्लॉज वन और ये हुई क्लॉज टू। तो इस तरह से हर क्लॉज में एक वर्ब होती है, तो कम से कम दो वर्ब आपने यहाँ पर देख ली। ये कॉम्प्लेक्स sentence है। फिलहाल यहाँ पर आप ये ध्यान रखें कि जिसमें दैट लगा है ये नाउन क्लॉज है और कॉम्प्लेक्स sentence है, जिसके अंदर एंड आता है उसमें अपना सब्जेक्ट है, अपनी वर्ब है, फिर ठीक है यही सब्जेक्ट यहाँ पर कॉमन आ जाएगा, यहाँ पर आपकी जो दूसरी वर्ब है और ये वर्ब टू है, तो ये सब्जेक्ट प्रेडिकेट और यही सब्जेक्ट इसके साथ वर्क करेगा, तो वर्ब वन और वर्ब टू, तो यहाँ पर दो वर्ब हुई और एंड आने से जब दो वर्ब जुड़ती हैं कंजंक्शन के द्वारा तो यह ये आपका कंपाउंड sentence कहलाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये जो दूसरा एग्जाम्पल है ये आपका क्या है, कंपाउंड sentence है, और ये वाला जो आपका एग्जाम्पल है ये कॉम्प्लेक्स sentence है।
जैसे अभी हमने ये लिखा तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के इनको लिखते रहिएगा और जैसे ही आपको पूरा बोर्ड क्लियर मिलता है आप स्क्रीनशॉट तुरंत इसका ले लेंगे। इतना हम आपको समय देते हैं। तो हमने क्या सीखा, sentences थ्री Types के होते हैं। पहला sentence सिंपल है, सिंपल में एक वर्ब होती है। कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स में दो दो वर्ब्स होती हैं। अब ये वर्ब्स कैसे काम करती हैं, कौन कौन से इसमें कंजंक्शंस आते हैं, इसके लिए आपको चैप्टर क्लोज आपको स्टडी करना पड़ेगा जो कि ऑलरेडी हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है। इसके बाद अब हम स्टडी करेंगे कि सिंपल sentence कितनी तरह का होता है। देखिए पहले सिंपल sentence है, तो अब हम सिंपल sentence को सभी पार्ट्स को खोलकर स्टडी करेंगे कि सिंपल sentence में कौन कौन से sentences आते हैं, और उसके बाद फिर कंपाउंड है, उसके बाद फिर कॉम्प्लेक्स है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम शुरू करते हैं सिंपल sentence से। ये आप स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे, इसको आप अपनी नोटबुक में लगातार लिखते रहेंगे ताकि ये एग्जाम्पल्स आपके लिए फ्रूटफुल साबित हो। अब हम आते हैं सिंपल sentence में। तो सिंपल sentence जब हमने यहाँ पर शुरू किया सिंपल, तो सिंपल sentence में आपने देखा कि सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है Assertive sentence. Assertive sentence क्या होता है? Assertive sentence के अंदर की पहली विशेषता है कि Assertive sentences के अंदर क्वेश्चन नहीं होता, यानी वह sentence जिसमें हम क्वेश्चन क्रिएट नहीं करते उसे Assertive sentence कहते हैं। अब Assertive sentence दो तरह के होते हैं, एक नॉट वाला और एक विदाउट not वाला। विदाउट not यानी नेगेटिव वर्ड, उसमें नॉट जरूरी नहीं है, नेवर हो या हार्डली या कोई भी ऐसा वर्ड हो जो नॉट को डिनोट करता है तो वो negative sentence कहलाता है। सीधे सीधे नॉट होना जरूरी नहीं है। तो जिसमें नॉट होता है उसको हम नेगेटिव कहते हैं, negative sentence. और जिसके अंदर नॉट नहीं होता, यानी आप ऐसे लिख सकते हैं जिसमें नॉट नहीं होता उसे affirmative sentence कहते हैं, उसे affirmative sentence कहते हैं। और Assertive का वह sentence जिसमें नॉट होता है उसे negative sentence कहते हैं। और इन दोनों में चूंकि क्वेश्चन नहीं है, इनमें क्वेश्चन नहीं है किसी में भी, इसलिए उसको Assertive sentence कहते हैं। तो Assertive sentence उस sentence को कहते हैं जिसके अंदर क्वेश्चन नहीं होता। Assertive sentence नेगेटिव भी हो सकता है, Assertive sentence पॉजिटिव भी हो सकता है। अब अगर Assertive sentence यानी बिना क्वेश्चन का sentence जिसमें नॉट नहीं है उसे affirmative sentence कहते हैं, और Assertive sentence जिसके अंदर नॉट लगा है उसे negative sentence कहते हैं। अब इसके बाद देखेंगे आप यहाँ पर कि ये सिंपल sentence का दूसरा पार्ट है interrogative sentence. अब interrogative sentence में सपोज कीजिए मैंने लिखा था I am a teacher, मैं इसको फिर दोबारा से रिकॉल कर रहा हूं। अब मुझे इसको इंटरोगेटिव बनाना है तो मैं क्या कहूंगा, एम आई a teacher.
तो इसमें यहाँ क्वेश्चन मार्क आएगा। तो क्या जब मैं शुरू में पूछता हूं जिसका आंसर यस या नो आता है, जिसका आंसर यस या नो आता है उसके बीच में, उसके बिगिनिंग में क्वेश्चन वर्ड नहीं लगता। जिसका आंसर यस या नो आता है उसमें क्वेश्चन वर्ड नहीं लगता और हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत होती है। ये टेंस के अकॉर्डिंग do हो सकता है, डज हो सकता है, डिड हो सकता है, कोई भी एक हेल्पिंग वर्ब हो सकती है। तो आपने यहाँ पर क्या किया, एम आई अ टीचर, तो ये यस और नो आपका आंसर आया, तो ये interrogative sentence होगा। अब ये interrogative sentence जो है ये ये होगा पॉजिटिव interrogative sentence क्योंकि इसमें नॉट नहीं है। और अगर हम ये लिखें I am not a teacher, तो I am not a teacher क्या हुआ, ये हुआ इंटेरोगेटिव का negative sentence. और ये कौन सा हुआ, ये हुआ आपका इंटेरोगेटिव का पॉजिटिव sentence. तो पॉजिटिव मतलब विदाउट not और नेगेटिव मतलब विद not. आप इसे अच्छे से समझकर लिख लीजिए। आगे अभी डिस्कस करते हैं इसके दूसरे पार्ट्स को। जब हम इंटरचेंज सीखेंगे तो हमें ये सारी बेसिक जानकारियां क्लियर होनी चाहिए, इसलिए हमने वहां से पढ़ाना शुरू किया है, जिसके आगे और कुछ नहीं हो सकता। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब यहाँ पर imperative sentence है। imperative sentence जो कि आप देखेंगे कि सिंपल sentence का थर्ड पार्ट है। तो अब इस imperative sentence को कैसे समझेंगे? Imperative sentences are those sentences in which the subject is a second person and we command, request और ऑर्डर। तो कैसे हमने बोला, हमने कहा bring a book, bring a book. तो sentence की जो बिगिनिंग हुई इसमें डायरेक्ट सब्जेक्ट नहीं है, इसमें डायरेक्ट प्रेडिकेट है, इसके अंदर जो है वर्ब से शुरुआत हुई है। तो हमने कहा ब्रिंग अ बुक, तो हमारा जो बिगिनिंग हुआ sentence का वो first form of main verb से हुआ, तो ये imperative sentence होगा। ये ब्रिंग अ बुक ये रिक्वेस्ट भी मूड में हो सकते हैं, हम हम ऑर्डर भी दे सकते हैं, हम सजेशन भी दे सकते हैं, एडवाइस भी दे सकते हैं। तो ये सारे जो मिक्स्ड बातें हैं ये सारे imperative sentence के अंदर आती हैं, imperative मूड के अंदर आती हैं। तो ब्रिंग अ बुक, अगर अब हमें इसको अगर नेगेटिव बोलना है तो हम कहेंगे do not bring a book, do not bring a book. हम इसके इस पॉजिटिव sentence में हम ऐसे भी कह सकते हैं ऑलवेज टेक फ्रेश वाटर। तो यहां पर क्या आया, ऑलवेज। यहां पर अगर हम नेवर कर दें तो ये नेगेटिव कहलाएगा। Never take stale food, stale का मतलब क्या होता है, बासी खाना। नेवर टेक स्टेल फूड, तो ये क्या हुआ, नेवर टेक स्टेल फूड, कभी बासी खाना मत खाइए। तो imperative में आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरुआत करते हैं, ये एडवर्ब से शुरुआत करते हैं जो कि आपकी ऑलवेज, नेवर, इस तरह के आप वर्ड्स लगा लेते हैं। इसके अलावा imperative का एक दूसरा रूप होता है, जैसे कि हम कहें let me teach now, let me teach now. तो यहाँ पर लेट से बिगिन होने वाले sentence, क्योंकि लेट अपने आप में करने देने की फर्स्ट फॉर्म होती है, तो लेट आ गया तो ये अपने आप में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। हमें ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, लेकिन बेसिकली जब आप आप हायर स्टडीज करेंगे ग्रामर में वर्ब्स की, तो आपको पता चलेगा कि ये बेयर इन्फिनेटिव है। थोड़ी देर के लिए आप इसे भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मान लीजिए, लेकिन जो मेन वर्ब है आपकी वो ये है, ये लेट की फर्स्ट फॉर्म है, ये ऑब्जेक्ट और ये बाकी सारा आपको लिखना होता है। अगर आपको प्लीज लिखना है तो वह चाहे लेट वाला हो चाहे बिना लेट वाला हो, प्लीज आप शुरू में ही लिखते हैं, प्लीज let me teach या प्लीज कम here, ठीक है। और अगर आप इसमें भी मना करना चाहते हैं प्लीज के साथ, तो please do not come here. तो इस तरह से प्लीज के साथ जितनी भी बातें आपने लिखी ये सारी आपकी imperative sentences के अंदर आती हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको समझ लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में हम एक sentence को दूसरे sentence में इंटरचेंज ऑफ sentences के अंदर सीखने वाले हैं। अब हम सीखेंगे यहाँ पर Optative sentence. यहाँ पर हमने चार लिखे हैं Optative sentence, हम यहाँ पर एक और बढ़ा लेते हैं जिसे हम कहते हैं exclamatory sentence. Exclamatory जो कि एक्सक्लेमेशन से बना है sentence, इसको भी साथ में सीख लेते हैं ताकि आगे आ, हमारे इंटरचेंज के इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो Optative sentence किसे कहते हैं? Optative sentence in a sentence in which we curse और we bless somebody with our words, जिसमें हम किसी को आशीर्वाद देते हैं या किसी को कोसते हैं, वो हमारे Optative sentences के अंदर आते हैं। जैसे कि जनरली आपने सुना होगा मे गॉड ब्लेस you. तो ये जो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है जो कि आपको पंक्चुएशन में टीच किया गया, ये हमारी लाइन होती है, ये इस लाइन के ऊपर नहीं होता, हमेशा याद रखना, लाइन के ऊपर नहीं होता, लाइन पर होता है। तो ये क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए फर्श है, ये बॉल इसके ऊपर रखी है, छुई हुई है, ये इस तरह से ये आपका जो मार्क है ये आता है, ये होता है sign of exclamation. May God bless you. कई बार हमारे जो स्टूडेंट्स हैं या जो बिगिनर्स हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं इस वाले sentence के साथ, मे आई कम इन। तो आप देखेंगे कि इसके अंदर कुछ चेंजेस हैं। पहला तो इसके अंदर interrogative sentence आया, दूसरे इसके अंदर आपका अलग से सब्जेक्ट आया। अब इसका मतलब ये नहीं हुआ कि क्या ईश्वर आपको ब्लेस करेंगे, ये एक एक्सप्रेशन है। यहाँ पर हमें बहुत ज्यादा रीजनिंग का यूज नहीं करना। अगर हम मे के साथ गॉड करके किसी को दुआ देते हैं, आशीर्वाद देते हैं, तो वह जो होता है वह होता है आपका एक्सक्लेमेटरी मार्क से आशीर्वाद। और अगर यहाँ पर क्वेश्चन है तो आप ये देख लीजिएगा कि मार्क कौन सा लगा है। तो क्वेश्चन मार्क आपका इंटेरोगेटिव स्ट्रक्चर को घोषित करेगा और एक्सक्लेमेटरी मार्क, सारा स्ट्रक्चर सेम वैसे ही रहता है, ब्लेसिंग्स या कर्स की बात करेगा। आप कह सकते हैं may he go to hell. तो यहां पर आप किसी को कोस रहे हैं कि आप नर्क में जाए। तो इस तरह से आपने देखा कि ब्लेसिंग्स, आपने देखा कि आप किसी को कोसें तो वहां पर क्या होता है, आपका Optative sentence होता है। तो Optative sentence में आप ब्लेस करते हैं या कर्स करते हैं। C U R S E curse, curse का मतलब होता है अभिशाप। आप इसे अपने नोटबुक में कॉपी कर लें। यहाँ पर हम हैं अब exclamatory sentences के लिए। Exclamatory sentences क्या होते हैं? exclamatory sentences वो होते हैं जो एक्सक्लेमेशन पर बेस्ड होते हैं। Exclamatory sentences, exclamatory sentences are those sentences in which we show our sudden feelings and emotions, sudden feelings and emotions. इसके अंदर हमारी बॉडी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके अंदर हमारे जेस्चर्स, जो शरीर के पर, चेहरे पर दिखने वाले जो हाव भाव हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मान लीजिए कि हमने एक Assertive sentence लिया, एक Assertive sentence और एक्सक्लेमेटरी में थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट करते हैं। हमने कहा it is very nice, तो आप हमारे आंख नाक को ध्यान से देखिए, हम कहेंगे it is very nice, बिल्कुल सिंपली हमने एक बात कह दी। लेकिन यही बात अगर हम कहें how nice it is, तो आंखें ऊपर चली गई, बोस कर्व करने लगी, स्ट्रक्चर हमने चेंज कर दिया, how nice it is, what a shot, what a great blunder. तो इस तरह से जब हम अपनी आंखों वगैरह को यूज करते हैं, एक्सक्लेमेशन देते हैं, अपनी जो इमोशंस अपने चेहरे से दिखाते हैं, वो exclamatory sentences होते हैं। तो ये नॉर्मल रूप था, इसे आप कहेंगे Assertive sentence, जो कि अभी आपने पीछे पढ़ा था। अब आप बताएंगे exclamatory sentence क्या होता है। अब इसको एक्सक्लेमेटरी में चेंज करते हैं तो हम यहाँ पर वेरी को चेंज कर देंगे हाउ में। तो क्या लिखेंगे हम, how nice it is, how nice it is. तो यहां पर आप देख रहे हैं तो ये हो गया how nice it is. अब ये हाउ का मतलब ये नहीं कि हम आपसे पूछ रहे हैं कि भाई ये कितना अच्छा है, आप कहेंगे थोड़ा अच्छा है, नो। यहाँ पर ये जो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आया है, ये जो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है, ये बता रहा है यहाँ पर हाउ का मतलब है वेरी। ये पूछ नहीं रहा, ये आपको आंसर दे रहा है कि very, how nice it is. तो आप देख रहे हैं कि इसका स्ट्रक्चर बदल गया। तो इसको हम exclamatory sentences कहते हैं। exclamatory sentences कुछ इंटरजेक्शन के द्वारा भी यूज किया जाता है, जैसे कि आप कहते हैं एलास, एलास का मतलब है अफसोस। He failed. ये आपने पंक्चुएशन में सीखा होगा कि जब भी कोई ऐसा इंटरजेक्शन यूज होता है, इंटरजेक्शन, इस तरह के वर्ड्स जो हाव भाव को प्रदर्शित करते हैं उन्हें इंटरजेक्शन कहते हैं। जैसे ओह, आह, हुर्रे, वाओ, तो ये सारे क्या होते हैं, इंटरजेक्शन होते हैं। और इनको जब ये आपका ये मार्क आता है इसके बाद कैपिटल लेटर बनता है और ये पहला लेटर तो कैपिटल आपका होता ही है। जब यहाँ पर आप साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा लेते हैं तो बाद में फुल स्टॉप लगाते हैं, तो ये भी आपका एक exclamatory sentence होगा। तो हम सीखेंगे, आपके सिलेबस में है कि exclamatory sentences से Assertive sentence बनाना और Assertive sentence से exclamatory sentence कैसे बनाते हैं। तो हमने आपको इंट्रोड्यूस करा दिए ये सारे sentences कि सिंपल sentence के अंदर assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence और exclamatory sentences कैसे बनाते हैं। अब लेक्चर टू में आप देखेंगे कि negative sentence में सिर्फ हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब में चेंजेस के अलावा ऐसी कौन सी बातें हो सकती हैं जो आपको Assertive से इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव से Assertive, अफर्मेटिव से नेगेटिव, नेगेटिव से अफर्मेटिव, एक्सक्लेमेटरी से Assertive, Assertive से एक्सक्लेमेटरी, जो कि आपका होल कोर्स है, इसको हम कैसे सीखेंगे। तो इस सब के लिए आप देखते रहिए ORACY classes of English language और प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे इसी चैनल को और प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पॉजिटिव कमेंट्स कीजिए। और जहां जहां आपको जो बात समझ में नहीं आती है वो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के पूछ सकते हैं। और इनसे कंसर्न दूसरे लेक्चर्स और आपके सिलेबस से रिलेटेड जो वीडियोस हैं हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालेंगे, आप वहां से ले सकते हैं। और जितना रिटन स्टफ है, रिटन मटेरियल है, आंसर्स है और हेल्प है, वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ORACY classes of English language पर जाकर के वहां से सारे असाइनमेंट्स हासिल कर सकते हैं। तो thanks for being with us, thanks a lot.